हलो गुड मॉनिंग दोस्तों स्वागत है आप सभी का वाइफा स्टेडी पे इंडिया की नंबर वन लर्निंग प्लेटफॉर्म और मैं आपका मैट्स गुरू एक बाफ फिर आज़िर हो चुका हूं आज की धमाकेदा ट्रिक लेकर तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कि आज हम लोग सीखेंगे unit digit मतलब के 1 का अंक निकालना माट तो 5 सेकंड में मतलब 5 सेकंड तो बहुत जादा है देखके आप caution का answer बता सकते हो कि answer क्या आएगा ठीक है तो भाई unit digit का concept बहुत जादा पूछा जाता है और SSC और railway के लिए एक तरीके से बोला जाएं कि एक Sud कि देता हूँ आज अपनी दो मेराथने एक मेराथन अपनी SSC की है जैसे कि आप देख पा रहे होंगे जिसका टाइमिंग 10-12 है और दूसरी मेराथन अपनी है साड़े साथ से साड़े नो जो बैंकिंग की है जिसका जो आपका पूरा टाइमिंग है वो साड़े साथ से साड़े इन दोनों मेराथन को आपको करना है पूरे ये दोनों मेराथन अगर आप करोगे लिटरली बता रहा हूँ ऐसे कॉशन्स आपको करने को मिलेंगे कही ना कहीं ऐसे कॉशन आपने पहले कभी नहीं देखे होंगे जो रिलिवेंट है सबसे बड़ी चीज रिलिवेंट कॉशन ह यह sse और goal select sse करने के बाद सीधे आपको सर्च करना है प्रबल लवानिया जैसी आप यह सर्च करोगे प्रबल लवानिया तो रंद मैं मिल जाओगा और प्रबल लवानिया सर्च करने के बाद वहाँ पर मेरे को follow कर लिए ठीक है फॉलो करने से आपको फाइदा क्या होगा आप फॉलो करने से ये फाइदा होने वाला है हमको के प्रॉपर नोटिफिकेशन आएंगे और आपको पता पर जाएगा वहाँ पर मेरी स्पेशल क्लास दस बजे सुबा है और एक शाम को साड़े साथ बजे तो सरूर सुबा दस बजे की क्लास अटेंड करिए आफ्टर दिस वीडियो ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं टेलीग्राम चनल अगर आपने जॉइन कर लिया है तो टेलीग्राम पर मैं लिंक तो शियर करी दूँगा सारी ठीक है कल नौ बजे तक आपको लिंक मिल जाएगी सुबा दस बजे क्लास की ताबढ़ तोड सेशन होगा यह मेरा वादा है इतना मैं प्रॉमिस करा हूँ एक अपने अप्लाइव आ जाना तोरण लिंक आपको टेलीग्राम चनल पर मैं दे दूँगा तोरण क्लिक करके सीधे आपको वो वीडियो पर लेके जाएगी ठीक है चले आगे बढ़ते हैं यूनिट डिजिट के कंसेप्ट की गरफ यूनिट डिजिट होता क्या है मतलब एक 2 अपना यूनिट डिजिट है 286 अपना यूनिट डिजिट है ये यूनिट डिजिट तो जब किसी नंबर का यूनिट डिजिट निकालना है पावर कुछ भी लगी हो अब पावर क्या-क्या लगी होती हो किस तरीके से निकालते हैं वो समझाता हूं में कैसे करना है जैसे आपको दिख रहा होगा 478 की power 41, unit digit निकालने की सबसे बड़ी trick है, जो मैं आपको बता रहा हूँ सुन लेना, ठीक है, सबसे पहली trick है, नमबर ले लो 4, trick बता रहा हूँ, direct trick बता रहा हूँ कैसे करना है, नमबर ले लो 4 चार का डिवाइड करो जो भी पावर में चाहें कितनी भी बड़ी पावर हो चाहें एक करोड भी पावर हो आकरी के दो अंक उठाओ और उसको चार से भाग दे लो जैसे 4, 70, 8 की पावर 41 है 41 का भाग आपने 4 से दिया 4, 10, 40, रिवेंडर कितना है 1 अगर रिवेंडर 1 आया तो पावर भी आप 1 कंसीडर करोगे मतलब जो 8 आपका यूनिट डिजिट है 8 की पावर 1 कितना हो जाएगा ठीक है, ये ट्रिक है, समझ लो उसके बाद second case दिया हुए 42 42 में 4 का डिवाइड करेंगे कितना आएगा, 42 में 4 का डिवाइड करेंगे रिवेंडर 2 आएगा, तो अब आपकी पावर कंसीडर होगे 2 8 की पावर 2 होता है 64 मतलब यूनिट डिजिट कितनी होगी 4 clear 478 की पावर 43 43 में आप 4 का डिवाइड करोगे रिवेंडर 3 आएगा, तो अब आपकी जो पावर होगी 8 की पावर 3 कंसीडर होगी जितना आपका रिवेंडर है तो 512 आएगा, मतलब आपकी यूनिट डिजिट 2 हो चुके है clear लेकिन अगर आपका रिवेंडर 0 आगया जैसे उपर 44 है, 44 में जब 4 का डिवेंडर 0 रिमेंडर 0 के case में आपको 4 पावर कंसीडर करनी है important case है बहुत से लोग उल्टा सीधा कुछ भी पावर लेके चलते हैं, कोई 1 लेके चलता है कोई 2 लेके चलता है, कोई 0 लेके चलता है नहीं, आपको लेके चलनी है पावर 4, अगर complete divide हो जाता है, पावर का, last की 2 digit power की, अगर complete divide 4 से हो जाती है, तो power 4 consider करेंगे, मतलब 8 की power 4 और 8 की power 4 आपका कितना होता है बाई, 8 is the 64 और 8 is the 64, तो unit digit कितनी आएगी आपकी, 6 clear हुआ यहाँ तक clear हुआ, यह point clear है, एक question देखो, एक example के तोरपे लेते हैं, जैसे मैंने बोला 7, 9, 2, 2 और इसकी unit digit में, इसकी जो power मैंने दे रखिया, आपको 2, 9, 6, 8, 1, यह दे दिया अब आपको मतलब नहीं है, 2, 9, 6, 8, 1, जो power एससे कोई मतलब नहीं है आपको आखरी के दो अंक देखना है, और 80, 1 में 4 का divide करना है, 4, 2, 8, और यह 4, 20, जा 80, unit remainder कितना आया, 1, अगर remainder 1 आया, तो unit digit 2 था, 2 की power 1, आपका answer आ जाएगा, 2, तो unit digit कितना मिल गया 2, easy है, एक और question लेके देखते हैं, फिर हम लोग आगे questions की तरफ ही बढ़ेंगे, देखो, मैंने आपसे बोला, 7, 8, 7, 7, और इसकी power दे दी, मैंने 2, 8, 9, 6, 5, 2, यह दे दिया, ठीक है, यह दे दिया, अब आपने देखा, आखरी के दो अंक उठाए, 52, 52 में 4 का भाग दिया, 13, 42 हो गया, remainder 0, remainder 0 केस में मैंने क्या बताया था, 7 की power आपको कितनी लेनी है, 4, 7 की power 4 का मतलब क्या है, भाई, देखो, 7 into 7 into 7, 7, 7, 7 जा 49, unit digit 9, 7, 7, 49, unit digit 9, 9, 9 जा 81, unit digit 1, तो इसकी unit digit कितनी आएगी, clear हुआ, समझ में आया, यहां तक point clear हुआ होगा, आयोप, आपको एक और caution लेते, तो रंत, जिससे आपको और बहतर तरीके से चीज़े clear हो जाए, समझ में आ रहा है ना, चीज़े clear हो रही होंगी अब आपको, देखो, 2833 की power मैंने ले लिए आपके लिए, 4697, 4697 ले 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 तो, तो 4697 में, आपको सिर्फ 97 से मतलब है, और 97 में आपने 4 का डिवाइड दिया, 4 to the 8, और यह 17, 4 to the 16, unit digit आपकी, remainder कितना मचा? 1, remainder 1 है, तो unit digit 3Q पर 1 पावर लगा है, कितना आगया? 3, clear हुआ, point clear है, आपको क्या करना है, पहला step, जो भी power में लगाए, आखरी के 2 number पकड़ो, उनको 4 से भाद दो, अगर remainder 1 आया, power 1 कर दो, अगर remainder 2 आया, power 2 कर दो, अगर remainder 3 आया, power 3 कर दो, और अगर remainder आपका 0 आया, तो power 4 consider करेंगे, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, चलिए, अब आपको कुछ exception में बता देता हूँ, exception इसलिए बता रहा हूँ, क्योंकि इसकी वज़े से आपका question easy होगा, 5 की उपर कोई भी power लगी होगी, any power, ठीक है, तो unit digit हमेशा 5 भी मिलेगा, कोई दिक्कत नहीं, दूसरा, 6 की उपर कोई भी power लगी होगी, 6 की उपर कोई भी power होगी, हमेशा unit digit 6 मिलेगा, इसको चेक ही नहीं करना, 5 की उपर कुछ भी हो, आपको उसको सीधे 5 लखना है, 6 की उपर कुछ भी power हो, उसका unit digit हमेशा क्या आएगा, आपका, 6 आएगा, ठीक है, एक exception और लेंगे, अगर 4 की उपर even power लगी है, तो unit digit जो आपकी होगी, वो मिलेगी 6, अगर 4 की उपर एक sum संक्या आ रही है, तो unit digit हमेशा आपकी क्या होती है, 6, ठीक है, इसी के लिए, एक case और बनता है, अगर 4 की उपर odd power है, तो unit digit आपको कितना मिलेगा, 4, ठीक है, ये इसका a part है, इसको अगर आपने याद रखा, ये तो आपको याद ही होगा, 5 की उपर कुछ भी होगी, 5 मिलेगा, 6 की बाव कुछ भी होगी, भी 6 मिलेगा, ये important है, इसको याद रखेंगे, 4 की उपर even power है, unit digit 6, 4 की उपर odd power है, unit digit 4, 9 की उपर even power है, unit digit 1, 9 की उपर odd power है, unit digit 9, यहाँ तक ये point आपको याद रखने, अब question आपके लिए easy रहेंगे, पहला question, let's see, 7 की power 71, 71 को अगर आप 4 से divide करते हो, अगर 71 को आप 4 से divide करते हो, तो 71 को 4 से divide करने पर कितना मिलेगा, 17, 4, the 68, demanda 3 होगा, तो 7 की power 3 होगया, ठीक है, 63, 6 की power 63, 6 की power कुछ भी होती, unit digit तो 6 मिलता है, आपको पता ही है, multiply, 3 की power 65, 65 में अगर मैं divide देता हूँ 4 का, तो 16, 4, the 64 होता है, unit digit 1 आता है, मतब यह जो 3 है, 3 की power 1 आएगा, 7 की power 3, 343 होता है, है, जिसका unit digit 3 होता है, 7 की गहां 3, 343 होता है, जिसका unit digit 3 होगा, and 2, 6, and 2, 3, तो 3, 6 है, 18, unit digit 8, 8, 3, the 24, तो 24 का मतब हो गया, unit digit 4, तो आपके question का answer 4 आएगा, clear हुआ, 7 की power 3 होता है, 343 का unit digit 3, 6 की power कुछ भी होगी, 6 ही मिलेगा, 3 की power 1 हो गई, तो 6, 3, the 18, 8, 8, 3, the 24, का 4 unit digit, अगला question, 5, 75 की power 71, 5, 5 की power कुछ भी होगी, 5 ही मिलेगा है यहां तो, 9 की power, यहां 9 लगा है, 9 की power क्या है, 63, और 63 आपका एक odd number है, और 9 के case में जब भी odd number लगा होता है, तो आपने को 9 ही मिलता है, आपको यह चीज़ पता है, 9 के case में जब even number होता है, तो 1 मिलता है power में, और 9 के case में जब odd number उपर होता है, तो हमेशा 9 मिलेगा, यह बात पता है, 4 की power 68, 68 एक even number है, ठेक है, 4 की power 68, आपको unit digit देखना है, 4 की power 68, 68 एक even number है, जो 4 की power even होती है, तो मिशा 6 मिलता है आपका unit digit, अब देखो, 6, 5, 0, 30, मतलब unit digit 0 मिलेगा, खतम, 0 आपके question गाँस है, ठेक है, clear हुआ concept, अगला part, चलो, 134 की power, सबसे पहले तो ये देखना, पूरा multiply नहीं करना, एक चीज़ पर गौर करना, 3 और 7 का अगर multiply होगा, तो unit digit 1 आएगा, unit digit 1 आने का मतलब ये number odd number है, मतलब एक विशम संख्या है, कैसी संख्या है विशम, भाई, odd और even का पता किसे बढ़ता है, आखरी number को देखके, अग लेकिन यहाँ पर आखरी digit को पकड़ा, साथी है, 21 होगा, क्योंकि power की उपर power होता है, तो multiply होता है, साथी है, 21 होगा, 21 का मतलब 1 आया, 1 आपका odd number है, तो odd number का मतलब है, कि 4 की उपर आपकी जो power है, वो odd है, और जब भी 4 की उपर odd power आती है, तो हमेशा आपका जो unit digit है, वो multiply हो जाता है, 73 हो 21, मतब unit digit 1 आया, तो यह odd number है, और 4 की उपर जब odd number आता है, तो हमेशा 4 मिलता है, अगला question, चली भाई, इसको देखते हैं, 139 की power 13, और इसकी power 486, पावर की उपर जब power लगा होता है, multiply हो जाता है, तो multiply होने पर 6, और 3 का 18 मिलेगा, last digit, 18 का मतलब even number, और यहाँ पर 9 लेखा है, तो 9 की power एक even number है, और 9 की power जब भी even number आता है, तो unit digit आपको पता है, 1 हो जाती है, मतलब आपके caution का answer, D option आएगा, तुरंत आएगा भाई, power की उपर पावर लगी है, multiply होगा, छेतिया, 18 होगा, 18 का मतलब आकरी digit 8, अगर आकरी digit 8 है, मतलब यह even number है, तो 9 के उपर even number का मतलब unit digit 1 हो जाएगा, clear है सबी को, चली, अगला question, 24 में 4 का divide देंगे, कितना आएगा, 6, और 4, 6, 24 मतलब reminder 0 आएगा, reminder 0 आने का मतलब, power 4 consider करनी है, 3 की power 4, minus 38, 38 में 4 का divide देंगे, 4, 9, 36, reminder 2 आएगा, मतलब 7 की power 2 हो गया, unit digit यह, ठीक है, plus 6 लगाएं, तो 6 ही रहेगा, 3 की power 4, आपका कितना होता है, 81 मतलब 1 आएगा, 7 की power 2, 49 होता है, 9 आएगा, और plus 6, तो यह हो जाएगा, 7 minus 9, minus का 2, अब आप बोलोगे, सर, minus 2 में unit digit आ सकते हैं, क्या मैं बोलोगा, बिलकुल नहीं, तो आप बोलोगे, सर, minus में नहीं आएगा unit digit by chance, by chance, example ले लिया, तो 10 minus 3 आपका unit digit 7 हो जाता, minus का 4 आता, तो 10 में से 4 गया, 6 हो जाता, इस question का answer क्या है, यहाँ पर 8, clear, I hope चीज़े आपको समझ में आएगे, बहुत बहुत बहुतर तरीके से, अगर session बद जद आया तो प्लीज इसको like करिएगा, comment करके बताएगा, how was the session, unit digit का concept मैंने हमिशा गले आपका खदम कर दिया, अब आप कोई भी question करके देखना, तुरंद बनीगे, बस concept याद रखना, कि आकरी के दो number को 4 से divide करना है, और आपका जो reminder आएगा, वो 1 है, तो power 1, 2 है, तो power 2, 3 है, तो power 3, और 4 है, तो और अगर 0 आया, reminder, तो power 4, बस question हो ज होएंगे, बाकी अगर आप power से करोगे, तब भी answer वही आएगा, CGL के foundation course में second topic start हो रहा है, इमारा ratio, इससे पहले की video आप देख सकते हो, recorded है वो already, live class आप आजी से attend करें, जैसे ही आपको लगें, मतब देखो यार, foundation course का फाइदा ये होता है, जितनी चीज़े आपने basic से नह पढ़ा रहा हूँ, साथ हो दिन पढ़ा रहा हूँ, Sunday को तक classical, कल Sunday तक को glasses हो, आपके लिए इस paid course में, ये सिर्फ paid course आपके लिए होगा, मेरे लिए जान है, ये क्यों जान है, क्योंकि इस paid course में अपनी दुनिया की पूरी, मतब ये समझ लो, पूरी जान जोग दे रहा हू इतना content दे रहा हूँ, इतना धवाका दे रहा हूँ, कि आपको खुद लगेगा, सर, इतने सवाल paid course में कराई जाते हैं, कहीं भी देख लेना, इतनी guarantee है, कि इस paid course को देखने के बाद, आप कभी भी, किसी को भी, मतब कोई जरूरत दी पड़ेगी, कोई video, कोई book की जरूरत content मैं आपको दे रहा हूँ, सिर्फ 400 रुपे प्रती महीने, कोई जादा नहीं है, मेरे साफ से हो, बाकी आपकी इच्छा है, ये सब कुछ आपकी will pay depend करेगा, कि आप लोग कितना उस चीज़ को serious लेते हो, लेकिन बिड़े content के लिए मैं बता देता हूँ, कि content इतना गजब क हर chapter को 9 दिन दिए, किसलिए, कि 9 दिन में कम से कम 200 question paid course में आपके class में solve करा हूँगा, 200 question की sheet मिलेगी, 400 question, एक chapter की आपको मिलेगी, इससे जादे कोई नहीं मिलेगा, लेना कैसे है, bank जैसे लिखा हुआ है, ऐसे SSC goal select करना है, get subscription बे, click करना है, और सीधे जाना है 12 month subscription बे, और इसलिए mandatory है, जिससे आपको 10% का off मिल जाए, प्रबल सर, ये as it is लिखना है, without gap, तो आज ही subscription लीजे, अगर कोई भी query है, तो आप मेरे को पूछ सकते हो, bets by प्रबल सर नाम से telegram channel पे, बाकिया हम लोग मिलते रहेंगे, कोई भी दिक्कत है, direct आप मेरे को telegram channel पे message कर सकते हो, तब तक के ले, thank you, have a nice day and best of luck, please do like the session and comment as much as possible, thank you, thank you so much.